हेलो दोस्तों, कल जो मैंने bank nifty के ऊपर वीडियो बनाया था उसका आज कंटिन्यूएशन करेंगे हम। सो, कल के दिन का जो क्लोजिंग था वो यहाँ पे था एंड क्लोजिंग प्राइस 23,847 था। उसके बाद ये मूवमेंट हुआ है आज के दिन में, पर ये मूवमेंट फ़िलहाल मैं हाइड कर देता हूँ यहाँ पे। सो बेसिकली कल ये एक पैटर्न बनाया था मैंने और इसके हिसाब से अगर आप इसे फॉलो करें तो ये आज के दिन का मूवमेंट है। क्लियरली ये जो टॉप था और ये जो टॉप था, अगर आप उसको एक्सटेंड करेंगे तो उस लेवल पे आज रेजिस्टेंस हुआ है। और कल ये जो लेवल मैंने बताया था नीचे का, जहाँ पे ये सपोर्ट ले सकता है, वहाँ से देखिए आप सपोर्ट लेके रिवर्स हुआ है। डाउनवर्ड ट्रेंड जो चला रहा था वहाँ ब्रीच हुआ है, लेकिन उसके नीचे का जो सपोर्ट था वो ब्रीच नहीं हुआ। काफ़ी कोशिश की बट आखिरकार ये रिवर्स हुआ, लेकिन यहाँ जो डाउनसाइड ट्रेंड है वो ब्रीच नहीं हुआ है। So end of the video में कल मैंने बताया था कि अगर इस रेंज के अंदर ट्रेड कर रहा है, जो रेंज था वो मैं यहाँ पे अभी ड्रॉ कर देता हूँ। बेसिकली अगर इस रेंज के अंदर ट्रेड कर रहा है तो फिर आपका प्रीमियम लॉस हो सकता है। मैं कॉल ऑप्शन की बात कर रहा हूँ फ़िलहाल, उसके ऊपर भी मैं बताऊँगा। बट ये जो रिवर्सल यहाँ से देखा गया है, ये सपोर्ट लिया ज़रूर है, लेकिन कोई एक्सट्रीम breakout नहीं है। एक्सट्रीम breakout तब होगा जब ये लेवल्स क्रॉस होगा। सो टेक्निकली कल का वीडियो अगर आप फॉलो करेंगे तो आपको समझ में आएगा कि जो नीचे का सपोर्ट था वहाँ से सपोर्ट लिया है, ऊपर का जो डाउनवर्ड ट्रेंड था वहाँ पे रेजिस्ट हुआ है, नीचे का जो अपसाइड ट्रेंड चला रहा था वहाँ पे ब्रीच ज़रूर हुआ, लेकिन उसके नीचे जो सपोर्ट था वहाँ से सपोर्ट लिया है। सो, ऐसे टाइम पे आपको क्या करना चाहिए उसके बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। अब चलते हैं कॉल की तरफ। करंट प्राइस है 23,879। ये जो है ये 24,500 कॉल ऑप्शन थर्ड सितंबर का चार्ट है। यहाँ पे अगर आप, आप देखेंगे 15 मिनट चार्ट है और bank nifty का जो चार्ट था वो भी 15 मिनट चार्ट है 145। सो 145 की अगर मैं बात करूँ, सो यहाँ पे bank nifty था 23,560 के पास, उसके बाद ऊपर गया 23,900 तक। जब ये मूवमेंट हुआ तब 27 के पास ट्रेड कर रहा था, 24,500 का कॉल। उसके बाद हाई काफ़ी बढ़िया हाई 53 का हाई बनाया। लेकिन एक चीज़ आप नोट करिए यहाँ पे, उसके बाद प्राइस यहाँ पे जो है निफ, BANK nifty का वो गिरा नहीं है। क्लोजिंग भी आप देखेंगे तो 23,860 के पास क्लोज हुआ है। रेजिस्ट ज़रूर हुआ है लेकिन इसके ऊपर नहीं गया और ना ही ज़्यादा नीचे गया है, उसी जोन में है। लेकिन जो BANK nifty का कॉल ऑप्शन का प्रीमियम है वो 53 से क्लोज हुआ है 32 पे, 20 रुपया गिरा है। सो जब भी आप कॉल ऑप्शन में ट्रेड करें इस चीज़ का ध्यान रखें कि अगर किसी रेंज में कंसोलिडेट हो रहा है तो आपका प्रीमियम कम होते रहेगा। जब तक मूवमेंट दे रहा है तब तक प्राइस मूव करेगा कॉल ऑप्शन का, बट अगर रुक गया है और कंसोलिडेट हो रहा है तो प्राइस मूवमेंट नीचे की तरफ जाएगा प्रीमियम का। वहीं पे दूसरी बात यह है कि कल के दिन में एक्सपायरी है, इस वजह से जो प्रोबेबिलिटी है 23,500 जाने की वो कम हो जाती है, उस वजह से प्रीमियम में मूवमेंट ज़्यादा नहीं होता है। सो दो चीज़ आपको ध्यान रखनी है कॉल ऑप्शन में कभी भी ट्रेड करें या पुट ऑप्शन में, जब तक मूवमेंट है तब तक प्राइस अच्छा खासा मूव होगा और ट्राई कीजिए थोड़े दूर का एक्सपायरी लेने का। दो से तीन दिन के एक्सपायरी में अगर आप ट्रेड करेंगे तो वो आप मोस्टली इंट्राडे ही सेटल कर दीजिए। आप अगर सोचेंगे आज मैं लेता हूँ और एक्सपायरी के दिन बेचूंगा तो आपका मैक्सिमम टाइम प्रीमियम लॉस होगा, अनटिल एंड अनलेस कि ऐसा कोई मूवमेंट देखने को मिल रहा है। अगर ऐसा मूवमेंट देखने को मिल रहा है तो आपको प्रॉफिट हो सकता है, लेकिन अगर ऐसा मूवमेंट है तो आपको नुकसान ही होगा most of the time. So ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको ध्यान रखनी है कॉल पुट में ट्रेड करते वक्त। आज के दिन में काफ़ी ज़्यादा मूवमेंट नहीं था तो प्रीमियम भी उसी हिसाब से मूव हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ओपन जो हुआ था वो 60 के पास हुआ था और क्लोज हुआ है 32 पे, जबकि bank nifty पॉजिटिव क्लोज हुआ है कल के क्लोजिंग के हिसाब से। सो इस वजह से थोड़ा ध्यान से कॉल पुट में ट्राई ट्रेड करें, जितना हो सके प्रॉफिट बुक करके निकल जाए। इंट्राडे में कर ले तो अच्छी बात है, एक से दो दिन रखें, उससे ज़्यादा मत रखें अगर आपका एक्सपायरी काफ़ी नज़दीक का है। हाँ, अगर आपने मंथली एक्सपायरी ली है कि एक महीने के बाद एक्सपायरी है तो आप होल्ड कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए भी काफ़ी ज़्यादा आपको analysis करनी पड़ेगी। फ़िलहाल के लिए ये सारे लेवल्स हैं, आप इसमें देख सकते हैं। 23,550 पे काफ़ी अच्छा सपोर्ट बना हुआ है। यहाँ पे रेजिस्ट हो रहा है, एक बार ये जो ट्रेंड लाइन है ये ब्रीच होगा तो अगला रेजिस्टेंस 24,060 के पास है। अगर ये रेंज ब्रीच होता है तो फिर एक काफ़ी अच्छा अपसाइड देखने को मिल सकता है bank nifty में।
तो ये था bank nifty और कॉल एंड पुट के हिसाब, पुट के बारे में। कल के दिन में वापस एक वीडियो बनाएंगे bank nifty के ऊपर और देखेंगे आज जो लेवल्स है उसके हिसाब से कल क्या ट्रेड होता है। फ़िलहाल के लिए अगर ये रेजिस्टेंस ब्रीच होता है तो अगला रेजिस्टेंस ये, अगर ये भी ब्रीच होता है तो ऊपर की तरफ मूव करेगा यहाँ पे और यहाँ पे। अगर यहाँ पे ब्रीच नहीं होता है तो फिर ये नीचे की तरफ, और अगर यहाँ से ये वाले लेवल्स ब्रीच, ब्रीच होते हैं तो फिर अगला सपोर्ट फिर से 23,550 पे। सो इस हिसाब से अपना ट्रेड प्लान करें और ध्यान रखें कॉल एंड पुट ऑप्शन में ट्रेड करते वक्त। Thanks for watching this video. Please do subscribe for regular updates.